Hello and welcome back to the channel जैसा कि आप जानते हैं लास्ट लेक्चर के अंदर हमने चैप्टर 1 NCRT इलेक्रिक चार्जेज और फिल्ड के अंदर टॉपिक ख़दम किया था वेक्टर फॉर्म ऑफ कुलम्स लॉप तो यह लेक्चर में हम लोग उसके आगे जो नेक्स टॉपिक है उसको कंटीनियू करेंगे पर अगल हम लोग इसको छोडएंगे तो वो क्या होगा अर्त की तरफ अट्रेक होगा इसका मतलब यह हुआ कि earth की around कुछ area तक कुछ area तक क्या होगा कि उसका खुद का कोई field होता है जिसको क्या होते हैं हम लोग gravitational field क्या होते हैं जिसको gravitational field तो उसी तरह अगर हम लोग charge की बात करें मानलो कि आपके बास एक charge है मानलो कि आपका ये charge है प्लस या माइनस कुछ भी ले लो यहाँ पर हम लोग प्लस चार्ज की बात करेंगे मालो कि यह capital Q चार्ज है अभी बुक के अंदर आपको कैसे समझाया है देख ले जैसे कि आपको यह बोला है कि यह मालो कि आपके पास एक चार्ज है small r distance के उपर एक small q चार्ज है जिसको बुला है test charge जिसको क्या बुला है test charge बुला है जैसा कि आप लोग लेक पा रहे हो कि हमारा जो source charge है यानि जिसका electric field हमें find करना है वो source charge positive है और यह test charge भी क्या है आपका positive है ठीक है तो यह जो force का formula होगा, वो आपका कितना होगा? F is equal to, F is equal to, vector form में अगर उसको दिखाए, K capital Q, small q upon r square direction है उसकी r vector, कौनसे direction में हो? r vector, तो पहली बात ही होगए कि यह दोनों की इस force देख रहा है, ठीके? अब इस field का मतलब क्या है? कि अभी आप लोग सोचों कि मैंने ये charge को यहां से हटा लिया, मैंने ये charge को यहां से हटा लिया, तो क्या इसकी around जो इसकी property थी, दूसरे charge पे force लगाने की, क्या वो खतम हो जाएगी? तो ऐसा नहीं होगा, ठीके? जब तक आपने charge रखा था, तब तक उसके उपर force लगेगा, चार्ज हटा लेंगे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इसका field खतम हो जाएगा, यानि इसकी around तो यहां पे जो सारा area है, वहां पे field present है, field आपका present है, जो आपका imaginary field बनने वाला है, जिसको क्या बोलेंगे? electric field, अपर definition क्या है समझ लोग, तो electric field का मतलब होता है, ये q को आप नीचे ले के आओ, small q को आप नीचे ले के आओ, तो यहां पे जो आपका formula बनेगा, f upon q is equal to k q upon r square, तो ये वाला जो टर्म है आपका, ये बनेगा आपका electric field, ये क्या बनेगा आपका electric field, तो उसको अलग से हम लोग दिखा दें, तो electric field का जो formula बनेगा, e is equal to k q upon r square r carat की direction, यानी r vector की direction में, तो ये हो गया आपका formula, electric field of capital q charge, electric field of capital q charge at r distance, वो क्या होगा आपका k q upon r square, simple है k q upon r square, अभी अगर आपनों उसको ये formula से देखे, ये वाले formula से अगर उसको देखे, तो इसकी definition क्या बनेगी है, आपनों देख लें, तो आप लोग इसको गोल सकते हो, कि force, इसको आप लोग गोल सकते हो, कि force per unit positive test charge, is called the electric field of a source charge, तो आपको इक बात याद रखने है, कि जो electric field है, वो किसका होने वाला है, source charge का electric field होगा, और जो force लग रहा हो, किसके उपन लगेगा, test charge में लगेगा, test charge क्या है आपका, तो test charge यह वाला, small test charge है आपका, small q, और यह जो capital q है, आपका क्या है, source charge है, क्या है, आपका source charge है, तो simple आपको formula याद रखना, easy equal to kq upon r square, उसके बाद आपको definition याद रखने है, कि force per unit positive test charge, is called electric field of source charge, ठीक है, तो उसके direction आपको अभी समझना आ रहे है, अगर अब लोग formula में देखें, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि force के direction है, वही आपकी क्या होने वाली है, electric field के direction, याँ आप यहाँ बे लिख पारे हो, यहाँ बे लिख पारे हो, उसको क्या लिखेंगे तर, कि the direction of, the direction of electric field will be in the direction of, in the direction of force on a positive test charge, test charge को आपको always positive रखना है, यह बत यहाँ रखना, test charge को आपको always positive रखना है, तो अगर आपने positive test charge लिया है, किसी भी charge के around, मालों कि यह source charge आपका positive होता या negative होता, उसके around आपने test charge को लेना है, positive test charge, उसकी उपर जो direction में force लगेगा, वो क्या बनाइगा आपका, electric field के direction, और ओ field किसका होगा, source charge का होगा, किसका होगा, source charge का होगा, यह अगर आपने negative की बात करें, तो अगर हम लोग बात करें, अभी field की direction की, अगर हम लोग पाइब ने ना और अगर negative charge की बात करें, तो वह test charge में force लगाएगा, तो वह कहा भी लगाएगा, अंदर लगाएगा क्योंकि आगर यह आपका नेगेटिव ए तो इसको ऐड़ेग करेगा अगर और नेगेटिव के किसमें और नेगेटिव के किसमें बन गए हो इन्वर्ट और ठीक है तो यह होगा आपका का सब्सक्राइब। इसका यूनिट लिख ले जागा तो एक फॉक्टन पर कुल्ब्ब्ध क्या बनाएगा न्यूटन पर कुल्ब्द पुल्ब्ध सहे तो यह होगा अपका इलेक्टीक फिल्ब इसके बारे में आपको कुछ चैरेक्टर जाद अपने क्वेश्चन यह है और दे क्यरेक्टर ऑफ एलेक्ट्रिक फिल्म पहला पॉइंट यह है कि आपका जो सोर्च चार्ज है मालोगी आप सोर्च चार्ज की सुनों भी यह इसको ध्यां से सब्लब आपका जो सोर्च चार्ज है प्यापिटल क्यू हमें उसका इलेक्ट्रिक फिल्ड करना है और दिश्टर्स की उपर और तो सिंपल बात हमें क्या दरना पड़ेगा वहां पर कोई टैस्ट चार्ज को रखना पड़ेगा और वो पर यूनिट टैस्ट यह जितना फोर्स तो वो क्या गरता की ये source charge को भी वो क्या करते था रिपेल करते था positive positive case बें source charge यहां पे stationary नहीं रह पाता हमें उससे our distance पे find करना है यानि ये charge हमारा क्या रहना चीए stationary रहना चीए अपनी position पे पकड़े रहना चीए तो हमें क्या अगरना पड़ेगा कि test charge को जितना हो सकता है उतना छोटा लेना पड़ेगा तो पहली बाद हम लोग लिख लें कि test charge वो positive भी होना ची is always positive and very small in magnitude very small in magnitude तो हम लोग लिखेंगे limit q tends to 0 क्यों को क्या आगना है जितना हो सकता है उतना चोटा रखना है समझ में आ रहे हैं क्यों चोटा रखना है तो हमें capital q जो हमागा source charge है उसको stationary रखना है उसकी जगह से वह नहीं हिलना जाए वनना हमें जो our distance field find करना था वो हम लोग नहीं कर पाएंगे अगर वो अपनी जगह पर रह पाएगा तो ही हम लोग our distance field find कर पाएंगे तो यह करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो opposite सामने वाला charge है small कि उसको क्या रहना पड़ेगा जितना हो सकता उतना छोटा लेना पड़ेगा ठेके दूसरा point the value of field दूसरा point यह होगा कि the value of field the value of electric field does not depend does not depend on the magnitude magnitude of small q या निटेश चाज it only depends on its position आपको यह बोला कि small q की value कितनी मतलब कुछ भी ले लो value change करने से electric field की value ने कोई फरक नहीं पड़ेगा उसका reason आप लोग समझ लो कि एका जो formula बनता है e is equal to f upon q यानि यहाँ पे आप देखलो कि अगर हम लोग आपको अभी question होगा आपकी q बढ़ा करेंगे तो electric field छोटा क्यों नहीं हो जागा इसकी value बढ़ाएगे तो यह कम क्यों नहीं हो जागा तो इसका reason यह है कि यहाँ पे जो f है here f proportional to q है यहाँ पे जो आपका force है charge के directly proportional है यानि आप जैसे ही q को increase करते हो साथ साथ में force भी क्या हो जागा इंक्रीज हो जागा तो दोनों ही दूसरे को balance out कर लेंगे तो यह value always क्या रहेगी constant यह value always क्या रहेगी constant रहेगी यहाँ अगर उसकी position change करते है तो फिर बात अलग बनेगी अग जब तक उसका magnitude change करते है तब तक electric field में कोई फरक नहीं पड़ेगा position change करने पर फरक पड़ेगा तो इसका दूसरा formula क्या है electric field का k q upon r square कितने distance पर find कर रहे हो अगर distance जाधा कम करेंगे तो electric field भी जाधा कम होगा पर उसकी value यह जो small q charge है उसकी value change करने से कोई भी आपका electric field में फरक नहीं पड़ेगा ठीक है तो यह हो गया आपका point तो क्या था इसके अंदर तो electric field जो है आपका small q charge की value पर depending करता उसकी position पर depend करता है ठीक है तीसरा point हम लोग लिख ले उसके बाद next point क्या है तो हमने जो direction वाला निखाला कि force की जो direction होगी test charge के उपर वहीं जो source charge का electric field बनेगा इसके उपर से लिख पाएंगे कि direction of direction of electric field of a positive charge positive source charge is radially outwards radially outwards and of a negative negative source charge negative source charge it's radially inverse it's radially inverse it's radially inverse positive जो charge है उसका electric phase radially outwards होगा negative का क्या होगा radially inverse यानि अब लोग उसको करी यहांपे draw कर लें अगर positive दिखा रहे तो radially outwards यानि यह direction में ऐसे होगा radially outwards नेगेटिव का कैसे होगा तो इस तरह से रेडियली इंवर्ट्स इतने पॉइंट्स आपको याद रखने होगे ठीक है तो यह होगा आपको electric field simple है force per unit charge is known as electric field of source charge simple बात है ठीक है इसके बात का क्या topic है characteristics of electric field lines electric field lines की characters क्या है और electric field lines क्या है तो सबसे पहले क्या है तो सबसे पहले क्या है तो सुन लो electric field lines electric field lines are used to show the presence presence of electric field कहीं हैं कहीं पर बिए अगर electric field present है तो उसकी presence दिखाने के लिए हमें क्या रॉक करना पड़ेगा electric field lines को रॉक करना पड़ेगा थीक है तो सब्सक्राइब की समय लोग क्या करते हैं हमने पहले उसको डॉक किया अब जंड़ में तो सब्सक्राइब करने में तो सब्सक्राइब रोगा क्यूंत इधर पॉसिंटिटिब के कि समय करें और निर्सिटिव के पोड़ेटिव कैस्यों कि ऊंदिदीव और युदि उनट इन पर क्या सभाने सेbereich तो पहले बात जली है कि महीं早े तो इसको यहां पिछ को बाएन तुसरे आप धिनरल नहीं है है यांई ती अलोग की का डिश्टस हैवे विह कि दर में आप फील्ड ऐस फिल्ड इस प्रोंगर थिश दर गइंग वेढंट respect को सो छंड इस संट आफर ऐसले के करीब करेब होगी तो आघ कि एक दूसरे के पास लोगि सकते कि वेर किフल एक वह समीकर वीकर इस वागा वी भीविंदला Cultural फार अपार्ट है जहां पर आपका ञारी होगा वहांपे लाइस क्या हो कि एक डूसरे से तो तो अंगा हैँ चार्ज आपका रहे हों जुआ है याँ यहांपे आप देख पा रहे हैं में सmicro पहुत ना है अगर हम लोग सर्कर्ल यहां पे ड्रा रहे थो कि यहां पे जो लाइंज की टेंशिटिर वो क्या है कम है तो यहां पर फिल्ड क्या होगा वी कर फिल्ड क्या होगा उप्लैयंगट आ चै Special हम लोग यह लिखेंगे कि वैन तो मिदThe को लेवं देल a BEC fI alkaline लाइंस आर पेरेललन एड एकुई डिस्टल्ट इस यूनिफर्म एलेक्ट्रिक फिल्ड जहां पर आपकी फिल्ड लाइंस एक दूसरे से पैरलल है और एकूई यानि सेम दिश्टन्स सब्राइन एक दूसरे से तो वह में ख़री इन ह कि यह वालए Gruff कि यह और चाहँ है निवया है वाहांपे वहाँ पर वहां पर फिल श्ट्रॉंगर दूर दूर है वहां पर वह किसमें भी अगर एक दूसरे से इक्वे डिस्टंस है और पैरलल है तो वह क्या वनेगा आपका यूनिफॉर्म एलेक्ट इस पॉइंट नेगा यह विए आपका एक पॉइंट फॉर एस सिंगल पॉजिटिव चा फिल अउड नाइंज अ आ फिललेगा इस स्टार्ट फ्रॉम एक चार्ज अन्लियर टर मिनेट टर मिनेट एक एक इन्फाइने इन कि यानि सींगल पॉजिटिव चार्ज की बात करें तो वहां पे अम लोग उड पाया हम लोग वाल शकते हैं कि जो फिल लाइंज है पॉजि से निकलती है पर वो कहां पे जाके रुखेंगी हमें नहीं पता तो हम लोग क्या बोलेंगे कि वो infinite जाके infinite distance पे terminate हो रही है infinite तक वो जारी है यानि यह जो lines आपकी infinite पे जाके रुखेंगी ऐसा हम लोग बोलेंगे single positive charge के लिए ठीक है और उसी तरह अगर हम लोग single negative charge की बात करें for a single negative charge filled lines start from infinite and terminate at a negative charge यानि negative के case में हमें बता है कि वो manifold inward होनती है terminate चार्जपे होती है वो तो हमें बता है पर वो कहाँ से आ रही है हमें नहीं पता तो हम लोग क्या ओलेंगे कि वो infinite से start Tä Trade के start from infinite end of midnight at negative चार्ज seller infinite और पे टर्मिनेट करें ठीक है तो गी single positive सिंगल नेगेटिव की बात हुई अगर हम लोग दो चार्जिस की बात करें जैसे डाइपोल की बात करें for a system of for a system of two charges two unlike charges two unlike charges field lines field lines start from start from positive charge end terminate terminate end negative charge single की केस में तो हमें समझ में आगे कि positive के केस में निकलती है infinite तक जा रही है negative के केस में infinite से आके negative में end हो रही है positive negative के केस में क्या होगा तो मालनों कि ये positive है सामने एक negative है तो field lines क्या करेंगी positive से निकलके negative में जाएगी positive से निकलके negative में जाएगी तो जितनी भी lines है जो positive में से निकल रही है वो negative में जाने की try करेंगी जितनी भी आपकी field lines है यानि जो नस्दिक वाली थी वो तो पहुंच जाएगी जो बाहर वाली थी वो भी उसके अंदर जाने की try कर यह से आपको देखके लगीगा जितनी भी जो line से आपकी सारी की सारी negative की तरफ जाने की try करेंगी यानि जो बाहर वाली है वो भी अभी उसके तरफ track हो रही है यहां से वो ऐसे जाने की try करेंगी असा आपको लगीगा तो single positive, single negative की अंदर कुछ अलग था इसके अंदर क्या है positive से लेकिन negative की तरफ ठीके चलो next उसकी बाद next point क्या है तो कहीं पे भी अगर field line बनी है उसके उपर आपको अगर direction दिखाने है तो क्या वरेंगे तो लिखेंगे की a tangent drawn at any point on a field line on a field line will give the direction of electric field at that point field line के उपर कहीं पे भी आप अगर tangent drawn करते हो तो वो आपको क्या दिखाएगा वो point के उपर electric field की direction मालो कि आपके पास एक electric field line ऐसे है मालो कि आपके पास एक electric field line ऐसे है यह direction में जागा आपको पूझा जाएगी यह point पे field की direction क्या है यह point पे field की direction क्या है तो आपको क्या करना है simply यहाँ पे एक tangent draw करना है यहाँ पे field की direction आपको यह tangent की direction में मिलेगी अगर यहाँ पे बताना है तो क्या करेंगे कर लेना ठीक है चलो नेक्ट पॉइंट कि उसके बाद नेक्ट पॉइंट क्या है तू फिल्ड लाइंट नेवर नेवर इंटरसेक्ट if they do if they do a point of intersection point of intersection will give two directions two directions of electric field which is not possible which is not possible यानि आपको ये बोला है कि field lines, दो field lines कभी भी एक दूसरे को intersect नहीं कर सकते, इस तरह से कभी भी एक दूसरे को intersect नहीं कर सकते अगर intersect करे गी तो क्या होगा कि a point of intersection will give two directions of electric field which is not possible which is not possible, यानि समझ ले इसको तो क्या है, मालो कि आपकी एक field line ये है और दूसरी field line मालो कि ये है इसको बोलो a है, ये है आपका b आपको ये पुछा जाए कि ये जो intersection का point है वहाँ पर electric field निकाल है अगर आप b line का tangent डॉपर होगे तो वो आपको इधर मिलेगा आपको अल्रेडी बता है कि electric field line के उपर direction निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा tangent रोगना पड़ेगा तो b line का tangent इधर बनेगा a line का tangent आपका कहीं पर इधर बनेगा तो एक ही point के उपर एक ही point के उपर आपको electric field के क्या मिल रहे है दो direction मिल रहे है तो this is not possible this is not possible ये बात possible नहीं है कहीं पर भी दो lines intersect नहीं करेगी ठीक है चलो उसकी बात next point electric field lines electric field lines never form a closed loop field lines जो है आपकी कहीं पर भी close loop नहीं बना सकती क्यों नहीं बना सकती तो आपको समझ में आ रहा है कि आपका जो charge था अगर अकेला positive था तो उसके अंदर lines जा हो रही थी nickel के infinite तक end हो रही थी अगर negative अकेला तो क्या हो रहा था negative के case में आपका infinite से लेकि negative पर terminate हो रही थी दो charge के case में क्या था तो positive से nickel के negative में end हो रही थी loop बनने का मतलब यह है कि यह जो nickel है वो वापिस गूं के उसके अंदर आ रहा है यह nickel है वापिस गूं के उसके अंदर आ जाए तो यह वाली बाद possible नहीं है this is not possible this is not possible तो fill line का close loop बनना possible नहीं है ऐसे close loop बनना possible नहीं है close loop बनने का मतलब है जहां से निकली थी जो charge में से वही charge में वापिस आ जाए ठीक है तो यह मत समन्दा की close loop यह है तो यह close loop नहीं है यह आपका close loop नहीं है यहा positive से निकल के negative में जा रही है पॉजिटीव से निकल के वापिस पॉजिटीव में आ रही है तो वो बनेगा प्लोज लूप पर यहां पर ऐसा बनना पॉसिबल नहीं है तो यह हो गए आपके सारे करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इलेक्ट्रिक फिल्ड लाइक बोर की एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टन क्वेशन है जिसको अच्छे आप लोग प्रिपेर करो कोई भी अगर आपनों डाउट आ रहा है तो कॉमेंट सेक्शन में मुझे बोच सकते हैं